अब हम कक्षा आठ के पाठ नौ को आज दूसरे पार्ट में आगे बढ़ाते हैं। हमने कल तक युग्मनज के बारे में पढ़ा था कि दो केंद्रकों के मिलने से युग्मनज का निर्माण होता है। एक केंद्रक शुक्राणु का और एक केंद्रक अंडाणु का था। क्या आपको जानकारी थी कि एक युग्मनज नए व्यष्टि का प्रारंभ है? तो मैंने आपको बताया था कि कुछ गुण पिता से आते हैं, कुछ गुण माता से आते हैं तो नई व्यष्टि बनती है। तो उसी के बारे में हम आज आगे बढ़ते हैं। निषेचन के प्रक्रम में स्त्री यानी कि माँ के अंडाणु और नर यानी कि पिता के शुक्राणु का संयोजन होता है। तो हमने कल भी ये बात पढ़ी थी कि निषेचन की प्रक्रिया में क्या होता है, शुक्राणु व अंडाणु का मिलन यानी कि संयोजन होता है। अतः नई संतति में कुछ लक्षण अपनी माता से तथा कुछ लक्षण अपने पिता से वंशानुगत होते हैं। वंशानुगत होते हैं का अर्थ होता है कि माता पिता से बच्चों में आते हैं, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाना वंशानुगत कहलाता है। अपने भाई अथवा बहन को देखिए, यह पहचानने का प्रयास कीजिए कि उसमें कौन से लक्षण माता से और कौन से लक्षण पिताजी से प्राप्त हुए हैं। तो आपको क्या करना है कि माता पिता के गुणों को पहले नोटिस करना होगा कि बालों का रंग कैसा है, बाल घुंघराले हैं या सिंपल हैं, आँखों का रंग कैसा है, नाखून किस प्रकार के हैं, गोल हैं या थोड़े से लंबे टाइप के हैं या चपटे टाइप के हैं, या पिता की लंबाई कैसी है, माता की लंबाई कैसी है, हेल्थ कैसी है, स्किन का कलर कैसा है। तो ये सभी गुणों को आप नोटिस करने के बाद इन गुणों को अपने भाई बहन से अथवा स्वयं से मिला करके देखिए। जो गुण आपकी मम्मी से आप में मिलते हैं तो आप समझ जाएंगे कि वह सभी गुण आपको माँ माँ से वंशानुगत हुए हैं और जो पिता से मिल रहे होंगे वो पिता से वंशानुगत हुए हैं। तो अब हम निषेचन के प्रकार के बारे में पढ़ते हैं कि निषेचन कितने प्रकार का होता है। तो वह निषेचन जो मादा के शरीर के अंदर होता है उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। यानी कि नाम से पता चल रहा है आंतरिक निषेचन, यानी कि शरीर के अंदर होने वाला निषेचन है। और किसके शरीर में होगा? मादा के शरीर में ही होगा, नर के शरीर में कभी निषेचन नहीं होता है। तो डेफिनेशन होगी वह निषेचन जो मादा के शरीर के अंदर होता है उसे आंतरिक निषेचन कहते हैं। जैसे मनुष्य, गाय, कुत्ते तथा मुर्गी इत्यादि अनेक जंतुओं में आंतरिक निषेचन होता है।
अब बात आती है परखनली शिशु के बारे में कि क्या आपने कभी परखनली शिशु के विषय में सुना है क्या? परखनली को तो आप जानते हैं, कांच की बनी हुई एक ट्यूब होती है जिसे टेस्ट ट्यूब या परखनली कहते हैं। तो उससे शिशु का निर्माण कैसे किया जाता है, आइए समझते हैं। बूझो और पहेली के अध्यापक ने एक बार कक्षा में बताया था कि कुछ स्त्रियों की अंडवाहिनी अवरुद्ध हो जाती है। अवरुद्ध का मतलब होता है होता है कि उसमें कोई ना कोई रुकावट आ जाती है, तो जिस कारण से अंडों का सही निर्मोचन नहीं होता। तो ऐसी स्त्रियाँ शिशु उत्पन्न करने में असमर्थ होती हैं, क्योंकि निषेचन के लिए शुक्राणु मार्ग अवरुद्ध होने के कारण अंडाणु तक नहीं पहुँच पाते। यानी शुक्राणु के जाने का जो रास्ता है वो अंडवाहिनी होता है, और अगर अंडवाहिनी ही अवरुद्ध हो जाए तो शुक्राणु अंडे तक नहीं पहुँच पाते, और अंडे तक नहीं पहुँचेंगे तो निषेचन की क्रिया नहीं होगी। तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर क्या करते हैं, ताज़ा अंडाणु एवं शुक्राणु एकत्र करके उचित माध्यम में कुछ घंटों के लिए एक साथ छोड़ देते हैं या रख देते हैं, जिससे आईवीएफ अथवा आईवीएफ का पूरा नाम क्या है, आई का मतलब इन, वी का मतलब विट्रो, एफ का मतलब फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन। यानी कि शुक्राणु और अंडाणु को एक साथ टेस्ट ट्यूब में रखा जाए तो उसे आईवीएफ यानी कि इन विट्रो निषेचन जो शरीर के बाहर परख नली में होता है वो हो सके। अगर निषेचन हो जाता है तो युग्मनज को लगभग एक सप्ताह तक विकसित किया जाता है। उसके पश्चात उसे माता के गर्भाशय में स्थापित कर दिया जाता है। यानी पहले एक हफ्ते तक तो उसे चेक करेंगे कि उसमें थोड़ा बहुत भी कुछ डेवलपमेंट वगैरह हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर वो सही है और सही तरह से वह बढ़ रहा है तो एक हफ्ता के पश्चात क्या करते हैं, उसे माता के गर्भाशय में स्थापित कर देते हैं। माता के गर्भाशय में पूर्ण विकास होता है युग्मनज का, तथा शिशु का जन्म सामान्य शिशु की तरह ही होता है। इस तकनीक द्वारा जन्मे शिशु को परखनली शिशु कहते हैं। यह एक मिथ्या नाम है क्योंकि शिशु का विकास परखनली में नहीं होता। तो आप ये ना समझें कि परखनली शिशु हुआ इसका मतलब यह है कि वो परखनली में से पैदा हुआ था, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। परखनली में तो सिर्फ शुक्राणु व अंडाणु का संलयन कराया जाता है, जबकि शिशु का जन्म तो एक सामान्य शिशु की तरह माता के गर्भाशय से ही होता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि अनेक जंतुओं में निषेचन की क्रिया मादा जंतु के शरीर से बाहर होती है। हमने अभी तक तो पढ़ा अंदर होती है, आंतरिक निषेचन कहते हैं। तो एक दूसरा प्रकार और है जिसमें क्या होता है, निषेचन की क्रिया मादा जंतु के शरीर से बाहर होती है। इन जंतुओं में निषेचन जल में होता है। आइए पता लगाते हैं ये किस प्रकार होता है। क्रियाकलाप 9.1।
वसंत अथवा वर्षा की ऋतु के समय किसी तालाब अथवा मंद गति से बहते झरने का आप भ्रमण कीजिए। तो बारिश के समय में, मौसम में हम कहीं ना कहीं घूमने जाते ही हैं पानी वाली जगह पे, तो आप वहाँ कुछ बातों का ध्यान दीजिएगा कि वहाँ आप जब भ्रमण कर रहे हैं आपको किन किन बातों का वहाँ ध्यान रखना है। जल पर तैरते हुए मेंढक के अंडों को ढूंढिए। अब देखते ही तो आपको तुरंत पता नहीं लगेगा कि ये मेंढक के अंडे हैं या नहीं हैं, क्योंकि आपने उन्हें पहले कभी नहीं देखा था। तो अभी आगे एक डायग्राम आएगा, एक चित्र है, उसमें मैं आपको बताऊंगा कि मेंढक के अंडे किस प्रकार से दिखते हैं और हम उन्हें किस प्रकार से तालाब में पहचान सकते हैं। तो अंडों के रंग तथा साइज को नोट कीजिए। वसंत अथवा वर्षा ऋतु में मेंढक तथा टोड जो होते हैं वो पोखर, तालाब और मंद गति से बहते झरने की ओर जाते हैं। तीव्र गति से बहते हुए झरने की ओर नहीं जाएंगे, क्योंकि वहाँ अगर वो अंडे देंगे तो वो अंडे पानी के साथ बह जाएंगे। इसलिए वो हमेशा किस गति की ओर जाते हैं, जहाँ पानी की गति बहुत मंद हो, ऐसे झरने की ओर जाते हैं। जब नर तथा मादा एक साथ पानी में आते हैं तो मादा क्या करती है, मादा सैकड़ों अंडे देती है पानी के अंदर। और मुर्गी के अंडे की तरह ही मेंढक के अंडे कवच से ढके हुए नहीं होते। जैसा आपने मुर्गी के अंडे देखे थे, उस पर वाइट वाइट कलर का एक कठोर कवच होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, लेकिन मेंढक के अंडों पर इस प्रकार का कोई कवच नहीं होता। यह अपेक्षाकृत बहुत ही कोमल होते हैं। जेली की एक परत अंडों को एक साथ बांधे रखती है, यानी अंडे कहीं दूर दूर न चले जाए तो वह एक जेली में पैक रहते हैं और यही यही परत जो होती है वह इनकी सुरक्षा भी करती है। अब इस डायग्राम में मैं आपको बताऊंगा कि ये मेंढक के अंडे आपको इस प्रकार से दिखेंगे। देखिए, इनके ऊपर कोई वाइट कलर का कवच नहीं है। अगर कवच होता तो ये अपारदर्शी हो जाते, लेकिन यहाँ तो हमें सब कुछ अंदर नज़र आ रहा है, ये तो पारदर्शी है। तो ये जेली से, जेली के आवरण से पैक है। तो ये मेंढक के अंडे हैं। अब आप इन चित्र को अच्छी तरह से देखकर समझिएगा। अब आप कहीं भी घूमने जाएं या भ्रमण करने आप कहीं जाते हैं, ऐसी जगह जहाँ धीमी गति से बहुत पानी बह रहा है या पानी स्थिर अवस्था में रुका हुआ है, तो ऐसी जगह पर आपको ऐसी रचनाएं देखने को मिलेगी। तो आप समझ जाना यह मेंढक के अंडे हैं।
तो मादा जैसे ही अंडे देती है, नर उस पर शुक्राणु छोड़ देता है। यह तुरंत क्रिया होती है, जैसे ही मादा अंडे देती है, नर उस पर शुक्राणु छोड़ देता है। प्रत्येक शुक्राणु अपनी लंबी पूंछ की सहायता से जल में इधर उधर तैरते रहते हैं। हमने कल भी पढ़ा था कि शुक्राणु में पूंछ होती है जो उसे गति करने में सहायता प्रदान करती है। तो ये जल में उधर उधर उस पूंछ की सहायता से तैरते रहते हैं। शुक्राणु अंड कोशिका के संपर्क में आते हैं, जिसके फलस्वरूप निषेचन की क्रिया हो जाती है। इस प्रकार का निषेचन जिसमें नर एवं मादा युग्मक का संलयन मादा के शरीर से बाहर होता है, उसे बाह्य निषेचन कहते हैं। तो यह क्रिया किस किसमें पाई जाती है? तो जितनी भी मछलियाँ हैं उन सब में बाह्य निषेचन होगा। स्टार फिश जो है उसमें बाह्य निषेचन होता है और कुछ जलीय प्राणी भी होते हैं, ये सभी जलीय प्राणी ही हैं। मेंढक है उसमें भी बाह्य निषेचन होता है। अब बूझो पूछ रहा है, मछली और मेंढक एक साथ सैकड़ों अंडे क्यों देते हैं, जबकि मुर्गी एक समय में केवल एक ही अंडा देती है? तो आप सोचिए कि मुर्गी एक समय में एक अंडा देती है तो उसमें चूजे के निकलने की जो संभावना होती है वो लगभग लगभग शत प्रतिशत होती है, यानी चूजा उसमें से निकलता ही है अगर मुर्गी उस अंडे पर बैठती है तो। लेकिन मेंढक जब अंडे देते हैं या मछलियाँ जब अंडे देती है तो उन अंडों में से, लाखों अंडों में से, सैकड़ों अंडों में से केवल कुछ ही अंडे जो होते हैं वो स्वस्थ रूप से वृद्धि करके बचे रहते हैं और उनसे नए जीव की उत्पत्ति होती है। क्योंकि पानी में बहुत सारे जीव रहते हैं, केकड़े रहते हैं, बगुले रहते हैं, छोटी-छोटी बहुत सारी मछलियाँ रहती हैं। तो ये सभी क्या करते हैं, इन अंडों को खा जाते हैं या इन जीवों को खा जाते हैं। तो सौ अगर अंडे देते हैं तो उन सौ में से मुश्किल से दस या पंद्रह में से ही मेंढक निकलते हैं। और उन दस पंद्रह मेंढकों को जब वृद्धि करते हैं, वो उनका शरीर वृद्धि करता है, जब तक उन्हें कुछ बगुले, कौवे या अन्य कुछ जानवर पकड़कर खा लेते हैं तो उनमें से भी फिर दो या तीन ही बचते हैं। तो उनके बचने की संभावना बहुत कम रहती है, इसलिए उन्हें अंडे ज़्यादा देने पड़ते हैं। पहेली कहती है, यद्यपि कुछ जंतु सैकड़ों अंडे देते हैं तथा लाखों शुक्राणु निर्मोचित करते हैं, सारे अंडों का निषेचन नहीं होता और वह नया जीव नहीं बन पाते। तो यहाँ यह भी बात सही है कि ऐसा ज़रूरी नहीं हो कि हर एक अंडे में निषेचन हो, हो सकता है फिफ्टी परसेंट में निषेचन हो और फिफ्टी परसेंट में नहीं हो, तो ऐसा भी हो सकता है।
इस कारण यह है कि अंडे एवं शुक्राणु निरंतर जल की गति, वायु एवं वर्षा से प्रभावित या अनावरित होते रहते हैं। तालाब में दूसरे ऐसे जंतु भी होते हैं जो इन अंडों का भोजन कर लेते हैं। अतः अंड कोशिका एवं शुक्राणुओं की बड़ी संख्या में उत्पन्न होना आवश्यक है, ताकि उनमें से कुछ में निषेचन सुनिश्चित किया जा सके। तो ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है उन जीवों के लिए। बूजो कहता है, एक एकल कोशिका किस प्रकार का बड़ा जीव बन सकता है? यानी अंडाणु और शुक्राणु तो एकल कोशिका है, ये दोनों एकल कोशिकाएँ किस प्रकार से एक बहुकोशिकी जीव बना देती है, ऐसा बूजो पूछ रहा है। तो पहले तो हम अंडाशय का एक चित्र देखते हैं, फिर इस बात पर हम चर्चा करते हैं। ये आपके सामने एक चित्र है अंडाशय का। अंडाशय है, साथ में गर्भाशय है और एक अंडवाहिनी है। तो ये मादा का जननांग बताया गया है। गर्भाशय आप देख पा रहे हैं, रोपित भ्रूण आप देख पा रहे हैं, अंडोत्सर्ग आप देख पा रहे हैं, युग्मनज आप देख पा रहे हैं, अंडाशय आप देख पा रहे हैं। अब मैं इसकी क्रिया को आपको समझाता हूँ। सबसे पहले क्या होता है, अंडाशय को देखिए। अंडाशय में से अंडे का उत्सर्ग होता है, जिसे अंडोत्सर्ग कहते हैं। तो अंडा निकल गया अंडोत्सर्ग के द्वारा। अब अंडोत्सर्ग से ये अंडा आगे जाएगा तो वहाँ जाके ये शुक्राणु से मिल जाएगा। तो शुक्राणु से मिलेगा तो युग्मनज का निर्माण हो जाएगा। यहाँ युग्मनज बन गया। अब ये युग्मनज धीरे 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 इस अंडवाहिनी में से आगे जाते जाते कहाँ जाएगा? गर्भाशय में पहुंचेगा। गर्भाशय में पहुँचने के बाद ये गर्भाशय की भित्ति से चिपक जाता है, जिसे कहते हैं भ्रूण का रोपण हो गया। तो रोपित भ्रूण आप देख सक रहे हैं। तो इस प्रकार यह पूरी प्रक्रिया चलती है। अब पढ़ते हैं हम भ्रूण का परिवर्धन, यानी एकल कोशिका से बड़ा जीव कैसे बनता है उसके बारे में। तो निषेचन के परिणाम स्वरूप युग्मनज बनता है, जो विकसित होकर भ्रूण में परिवर्तित हो जाता है। किसी भी जीव का विकास तो निरंतर चलता है। आपको यह बात बहुत ध्यान रखनी होगी कि कोई भी जीव जब से जन्म लेता है तो जन्म से लेकर मृत्यु तक उसका विकास चलता ही रहता है। तो निषेचन के फलस्वरूप जो भी युग्मनज बनेगा उसका भी विकसित होकर वह भी भ्रूण में परिवर्तन हो जाएगा। युग्मनज लगातार विभाजित होकर कोशिकाओं के गोलक में बदल जाता है, यानी एक कोशिका से दो बनेगी, दो कोशिका का फिर विभाजन होगा तो चार बनेगी, चार कोशिका का फिर विभाजन होगा तो आठ बनेगी। इस प्रकार से कोशिकाओं में विभाजन चलता ही रहेगा और वो एक गोला बन जाएगा।
तत्पश्चात कोशिकाएँ समूहीकृत होने लगती है। समूहीकृत का मतलब होता है सारी कोशिकाएँ मिलकर एक समूह बना लेती है तथा विभिन्न ऊतकों और अंगों में परिवर्तित हो जाती है। तो आप जानते हैं कि समान आकार व समान कार्य करने वाली कोशिकाएँ जब समूह बनाती है तो ऊतक का निर्माण होता है और समान समान प्रकार के ऊतक मिलते हैं तो अंग का निर्माण होता है। तो इस प्रकार कोशिकाएँ समूह बनाकर ऊतक व अंग का निर्माण कर लेती है। इस विकसित होती हुई संरचना को भ्रूण कहते हैं। तो ये जो डेवलपमेंट चल रहा है, ये जो विकास चल रहा है, ये जिस रचना में चल रहा है उस रचना को क्या कहेंगे? भ्रूण कहेंगे। भ्रूण गर्भाशय की दीवार में रोपित होकर विकसित होता रहता है। तो विकास तो निरंतर चलता है, विकास तो 24 घंटे चलता ही रहेगा जब तक वो भ्रूण जन्म न ले ले तब तक। गर्भाशय में भ्रूण का निरंतर विकास होता रहता है और धीरे धीरे शारीरिक अंग जैसे कि हाथ पैर वगैरह ये उसके बनते रहते हैं। ये देखिए, ये आपको एक चित्र बताया गया है। इस चित्र में आप देख पा रहे हैं कि अंडे के अंदर जो युग्मनज है, जो अंडा युग्मनज बन चुका था, उस युग्मनज के अंदर बहुत सारी छोटे छोटे गोले आपको नजर आ रहे हैं। ये सभी गोले जो हैं वो कोशिकाएँ हैं जो समूहीकृत होने लगी हैं। और यहाँ गर्भाशय की भित्ति बताई गई है। उस गर्भाशय की भित्ति पर ये विकसित होता हुआ भ्रूण जो है वह चिपका हुआ है। यही आंवल या हम जिसको प्लेसेंटा के नाम से भी जानते हैं वो विकसित होती है, जिसकी सहायता से भ्रूण वहाँ जुड़ा रहता है और उसे भोजन, श्वसन और जो भी पोषण होते हैं, उत्सर्जन होते हैं, वह सभी चीज़ें उसे यहीं से प्राप्त होती है। तो हाथ, पैर, सिर, आंखें, कान इत्यादि विकसित हो जाते हैं। भ्रूण की यह अवस्था जिसमें सभी शारीरिक भागों की पहचान हो सके गर्भ कहलाता है। यानी जब तक शारीरिक भाग नहीं पहचाने जा रहे हैं तब तक तो वह भ्रूण है, लेकिन जब उसके शरीर के सभी भाग स्पष्ट नजर आने लग जाते हैं सोनोग्राफी में वगैरह हम उसको पहचान सकते हैं, तो वह गर्भ कहलाता है। और जब गर्भ का विकास पूरा हो जाता है तो माँ जिस नवजात को जन्म देती है उसे क्या कहते हैं? शिशु कहते हैं। यानी जन्म के पश्चात हम उसका नाम शिशु रख देंगे। यानी कि तीन नाम हो चुके हैं, आपको तीनों नाम ध्यान रखने होंगे। एक नाम होगा भ्रूण, एक नाम होगा गर्भ, एक नाम होगा शिशु। तो इनमें क्या फ़र्क है ये आपको ध्यान रखना होगा।
ये आपके सामने एक चित्र है जिसमें माता के गर्भाशय के अंदर एक विकसित नवजात जो है वह दिखाया गया है, जिसमें आप देख सक रहे हैं आँख, कान, नाक, सिर, हाथ, पैर सभी स्पष्ट दिख रहे हैं। अब आज का मैं कुछ होमवर्क दे देता हूँ। चार क्वेश्चन आप मैं आपको दूंगा जिनके उत्तर आपको स्वयं ढूंढने हैं और जो मैंने बातें बताई हैं उनको ध्यान रखकर आपको कुछ बातों के सवाल के जवाब भी आप उसी में से निकाल सकते हैं। तो पहला प्रश्न नोट कीजिएगा, बाह्य निषेचन व आंतरिक निषेचन में अंतर स्पष्ट कीजिए। दूसरा प्रश्न नोट कीजिएगा, मादा जननांग का सचित्र वर्णन कीजिए। तीसरा प्रश्न नोट कीजिएगा, बाह्य निषेचन व आंतरिक निषेचन में क्या अंतर है। चौथा प्रश्न नोट कीजिएगा, आईवीएफ क्रिया किस प्रकार संपन्न कराई जाती है।